Hello friends, मेरा नाम है आसिफ खान और आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे चैनल articwood technologies में। आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही interesting topic related to MacBooks. आज का हमारा टॉपिक होगा एक beginners guide related to different types of MacBook which are available in the market. जैसे कि आप देख सकते हो हमारे पास काफ़ी सारे टाइप्स के MacBooks मौजूद हैं जिनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का एक नया वीडियो articwood technologies में। इन MacBooks को हम तीन कैटेगरी में डिवाइड कर लेंगे, MacBook, MacBook Air and MacBook Pro. सबसे पहले हम देख लेते हैं मैकबुक। ये apple का अब तक का सबसे कॉम्पैक्ट मैकबुक है जिसे apple ने लॉन्च किया था 2015 में और इसका आखिरी मॉडल आया था 2017 में और इन मॉडल्स को apple ने डिसकंटिन्यू कर दिया 2019 में। But due to its compact and sleek design ये आज भी काफ़ी डिमांड में है। इसमें हमें मिल जाता है 12 इंच का रेटिना डिस्प्ले और इसमें हमें आ जाता है Intel Core M series processor and कुछ मॉडल्स के अंदर हमें मिल जाता है Core i5 and up to Core i7 processor. Connectivity की बात करें तो हमें इसके अंदर मिल जाता है सिर्फ एक USB Type-C port जो थंडरबोल्ट पोर्ट नहीं है और इसके दूसरी तरफ हमें मिल जाता है सिर्फ एक हेडफोन जैक। ये हमें मिल जाते हैं टोटल 4 कलर्स में जो कि है space grey, silver, rose gold and gold. और इन मॉडल्स के अंदर apple लोगो ग्लो नहीं होता है। तो ये था लाइट वेट 12 इंच मैकबुक। इसे हम साइड में रख देते हैं। अभी हम डिस्कस कर लेते हैं नेक्स्ट कैटेगरी के बारे में जो कि है मैकबुक एयर। मैकबुक एयर में हमें मिल जाता है MacBook Air 11 inch, MacBook Air 13 inch और मैकबुक एयर 13 इंच रेटिना। सबसे पहले हम देख लेते हैं मैकबुक एयर 11 इंच। ये भी एक बहुत ही कॉम्पैक्ट और स्लीक डिज़ाइन है जिसे apple ने लॉन्च किया था 2010 में और इसका आखिरी मॉडल आया था 2015 में। इसे apple ने डिसकंटिन्यू कर दिया था 2016 में, बट आज भी इनके 2015 मॉडल डिमांड में है। इसमें हमें मिल जाता है 11.6 इंच का नॉर्मल डिस्प्ले जो कि रेटिना नहीं है और प्रोसेसर वाइज इसमें आ जाता है Core i5 and Core i7 processor. और जहाँ तक कनेक्टिविटी की बात करें इसमें हमें मिल जाता है MagSafe charging port, USB 3.0 port, एक हेडफोन जैक और इस तरफ हमें मिल जाता है एक थंडरबोल्ट पोर्ट और एक USB 3.0 port. यह हमें मिलता है सिर्फ एक कलर में जो कि है सिल्वर और इसमें apple लोगो ग्लो होता है। अभी हम डिस्कस कर लेते हैं MacBook Air 13 inch non retina models. इसे apple ने लॉन्च किया था 2008 में और इसका आखिरी मॉडल आया था 2017 में और इसे apple ने डिसकंटिन्यू कर दिया 2019 में। बट आज भी इसका 2015 और 2017 मॉडल काफ़ी डिमांड में है because of its versatility.
इसमें हमें मिल जाता है 13.3 इंच का नॉन रेटिना डिस्प्ले और प्रोसेसर वाइज इसमें आ जाता है Core i5 and up to Core i7 processor. And जहाँ तक कनेक्टिविटी की बात करें, इसमें हमें मिल जाता है मैगसेफ चार्जिंग पोर्ट, एक USB 3.0 port, एक हेडफोन जैक, इस तरफ हमें मिल जाता है एक थंडरबोल्ट पोर्ट, एक USB 3.0 port और एक HDXC card slot. यह हमें मिलता है सिर्फ एक ही कलर के अंदर which is silver, और इसके अंदर भी apple लोगो ग्लो होता है। और इस कैटेगरी में फाइनली हम देख लेते हैं MacBook Air 13 inch Retina models. In models को apple ने लॉन्च किया था 2018 में और ये अब भी प्रोडक्शन में है। इसमें हमें मिल जाता है ब्रिलियंट 13.3 इंच रेटिना डिस्प्ले और इसके अंदर कोई भी एल्यूमिनियम बेजल नहीं है अनलाइक प्रीवियस मॉडल्स। और यहाँ पर हमें मिल जाता है फिंगरप्रिंट टच ID sensor. और जहाँ तक प्रोसेसर की बात करें, इसमें हमें मिल जाता है Intel Core i3, Core i5 and Core i7 processor and also the latest Apple M1 silicon chip. और जहाँ तक पोर्ट्स की बात करें, इसमें काफ़ी लिमिटेड पोर्ट्स हैं। इसमें हमें मिल जाता है दो USB Type-C port जो कि Thunderbolt 3 है और इस तरफ हमें मिल जाता है एक हेडफोन जैक। सिंस इसमें हमें कोई भी जेनरिक पोर्ट्स नहीं मिलता है तो नॉर्मल एक्सेसरी यूज़ करने के लिए आपको खरीदना होगा एक USB Type-C dongle. और यह हमें मिल जाता है टोटल 3 कलर्स में, space grey, silver and gold, और इसमें apple लोगो ग्लो नहीं होता है। तो ये था the sleek latest MacBook Air 13 inch Retina model. अभी हम डिस्कस कर लेते हैं मैकबुक प्रो मॉडल्स के बारे में। इसमें हमें मिल जाता है 13 inch, 15 inch and 16 inch models. सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं 13 इंच मॉडल्स के बारे में। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं the most famous MD101 model. इसे apple ने लॉन्च किया था 2012 में और ऑफिशियली सोल्ड किया था 2017 तक। और ये मॉडल सबसे ज़्यादा फेमस है because हम इसके कॉन्फ़िगरेशन को कस्टमाइज कर सकते हैं। इसमें हमें मिल जाता है 13.3 इंच का नॉन रेटिना डिस्प्ले और जहाँ तक प्रोसेसर की बात है, इसमें हमें मिल जाता है Intel Core i5 processor with 4 GB of RAM, जिसे हम अपग्रेड करके 16 GB तक कर सकते हैं। और इसके अंदर हमें मिल जाता है 500 GB hard drive, जिसे हम अप टू 2 TB कर सकते हैं या फिर SSD install कर सकते हैं। और सिंस इस मॉडल के अंदर एक DVD drive लगा हुआ है जिसे हम निकाल के एक और एडिशनल हार्ड ड्राइव डाल सकते हैं या SSD डाल सकते हैं। सो इसके अंदर हमें काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन ऑप्शन मिल जाते हैं, जिस वजह से ये काफ़ी फेमस मॉडल है। जहाँ तक रही पोर्ट्स की बात, इसमें हमें मिल जाता है MagSafe charging port, Ethernet port, FireWire 800 port, Thunderbolt port, दो USB 3.0 port, HDXC card slot, headphone jack, Battery indicator button with small LEDs to check the battery level. और इस तरफ हमें मिल जाता है स्लॉट लोड DVD writer और यहाँ पर है केंसिंगटन लॉक स्लॉट। काफ़ी सारे पोर्ट्स मौजूद है इस मॉडल के अंदर और ये मॉडल हमें मिलता है सिर्फ एक ही कलर में, जो कि है silver with glowing Apple logo, one of the most famous model. अभी हम देख लेते हैं MacBook Pro 13 inch Retina models. इस मॉडल को apple ने लॉन्च किया था फर्स्ट टाइम 2012 में और इसका फाइनल मॉडल आया था 2015 में और इसे apple ने डिसकंटिन्यू कर दिया था 2017 में। इसमें 2014 और 2015 मॉडल आज भी काफ़ी डिमांड में है। इसमें हमें मिल जाता है ब्रिलियंट 13.3 इंच का रेटिना डिस्प्ले और प्रोसेसर वाइज इसमें आ जाता है इंटेल कोर i5 और कोर i7 processor. और जहाँ तक इनके पोर्ट्स की बात करें, इसमें हमें मिल जाता है मैगसेफ चार्जिंग पोर्ट, दो Thunderbolt ports, USB 3.0 port, एक हेडफोन पोर्ट और इस तरफ हमें मिल जाता है एक और USB 3.0 port, HDMI port और एक HDXC card slot. यह हमें मिल जाता है सिर्फ एक ही कलर में, जो कि है सिल्वर, और इसके अंदर भी apple लोगो ग्लो होता है। इस कैटेगरी में हम नेक्स्ट मॉडल चेक कर लेंगे, 13 inch non touch bar model. इस मॉडल को apple ने लॉन्च किया था 2016 में और इसका लास्ट मॉडल आया था 2017 में और इन मॉडल्स को apple ने डिसकंटिन्यू कर दिया 2019 में। बट आज भी ये दोनों मॉडल्स काफ़ी डिमांड में है due to its sleek design. इसमें हमें मिल जाता है 13.3 इंच का रेटिना डिस्प्ले और जहाँ तक प्रोसेसर की बात करें, इसमें हमें मिल जाता है Intel Core i5 processor which goes up to Intel Core i7 processor. और जहाँ तक पोर्ट्स की बात करें, इसमें हमें मिल जाता है दो USB Type-C port जो कि Thunderbolt 3 है और इस तरफ हमें मिल जाता है एक हेडफोन जैक। यह हमें मिल जाता है दो कलर्स में, जो कि है space grey and silver colour, और दोनों ही मॉडल के अंदर apple लोगो ग्लो नहीं होता है। सो ये था non touch bar MacBook Pro. And finally हम देख लेते हैं MacBook Pro 13 inch touch bar model. In models को apple ने लॉन्च किया था 2016 में और ये अब तक प्रोडक्शन में है। इसमें हमें मिल जाता है 13.3 इंच का रेटिना डिस्प्ले और यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें हमें मिल जाता है टच बार स्ट्रिप और यहाँ पर है fingerprint touch ID sensor. Processor wise इसमें आ जाता है Core i5 and Core i7 processor और latest Apple M1 chipset also. Port wise इसमें हमें मिल जाता है इस तरफ दो Thunderbolt 3 port और इस तरफ मिल जाता है और दो Thunderbolt 3 port which is USB Type-C और यहाँ पर हमें मिल जाता है एक हेडफोन जैक। और जो लेटेस्ट Apple M1 chipset वाले मैकबुक हैं उसमें हमें मिलते हैं सिर्फ दो Thunderbolt 3 ports and one headphone jack. यह हमें मिल जाता है दो कलर्स में, space grey and silver with non glowing Apple logo.
अभी हम देख लेते हैं मैकबुक प्रो 15 इंच। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं MacBook Pro 15 inch Retina model. इसे apple ने लॉन्च किया था 2012 में और इसका आखिरी मॉडल आया था 2015 में और इसे apple ने डिसकंटिन्यू कर दिया था 2016 में। बट आज भी 2014 और 2015 मॉडल काफ़ी डिमांड में है। इसमें हमें मिल जाता है 15.4 इंच का रेटिना डिस्प्ले एंड इसमें हमें आ जाता है quad core i7 processor. Port wise हमें इसमें मिल जाता है एक मैगसेफ चार्जिंग पोर्ट, दो थंडरबोल्ट पोर्ट, USB 3.0 port, एक हेडफोन पोर्ट और इस तरफ हमें मिल जाता है एक और USB 3.0 port, एक HDMI port और एक कार्ड स्लॉट। यह हमें मिल जाता है सिर्फ एक कलर में which is silver और यहाँ पर apple लोगो ग्लो होता है। सो ये था 15 इंच रेटिना मॉडल। नेक्स्ट हम देख लेते हैं MacBook Pro 15 inch touch bar model. इन मॉडल्स को apple ने लॉन्च किया था 2016 में और इसे डिसकंटिन्यू कर दिया 2019 में। इसमें हमें मिल जाता है 15.4 इंच का retina display and processor wise इसमें आ जाता है Intel Core i7 and Core i9 processor. इसमें भी हमें मिल जाता है टच बार कंट्रोल और यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर। और जहाँ तक पोर्ट्स की बात करें, इसमें हमें मिल जाता है इस तरफ दो USB-C which is Thunderbolt 3 port और इस तरफ हमें मिल जाता है दो Thunderbolt 3 ports और यहाँ पर है एक हेडफोन जैक। ये हमें मिल जाता है दो कलर्स में, space grey and silver with non glowing Apple logo. And finally हम डिस्कस कर लेते हैं MacBook Pro 16 inch touch bar model. इसे apple ने लॉन्च किया था 2019 में और ये अभी प्रोडक्शन में है। इसके अंदर हमें मिल जाता है 16 इंच का रेटिना डिस्प्ले और यहाँ पर आप देखोगे तो डेडिकेटेड एस्केप की है और सेपरेटेड टच आईडी सेंसर है और यहाँ पर सेंटर में है टच बार कंट्रोल और इसमें हमें मिल जाता है रीडिजाइन सीजर कीबोर्ड। और जहाँ तक प्रोसेसर की बात करें, इसमें हमें मिल जाता है Intel Core i7 and Core i9 processor. And port wise इसमें हमें मिल जाता है दो USB Type C which is Thunderbolt 3 port और इस तरफ हमें मिल जाता है सेम दो USB Type C which is Thunderbolt 3 port और एक हेडफोन जैक। ये हमें मिल जाता है दो कलर में, space grey and silver colour में with non glowing Apple logo. So friends, ये था एक beginners guide for different types of MacBook. I hope आप सभी को इस वीडियो की मदद से एक सही मैकबुक खरीदने में आसानी होगी। हमारे इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें and also press the bell icon for notifications. बहुत जल्द मिलते हैं और नॉलेजेबल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।